नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र तंत्र यंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। नवरात्रि में आप देवी की पूजा करते हैं, लेकिन पूजा में अगर कोई चूक हो जाती है, कोई गलती हो जाती है, तो पूजा का आपको पूर्ण फल प्राप्त नहीं होता है। तो नवरात्रि के महासंयोग के शुभ दिनों में भूल कर भी ना करें ये काम। बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे कि नवरात्रि के इस अवसर पर क्या आपको नहीं करना है और क्या आपको करना है, ताकि पूजा का पूर्ण फल आपको मिल सके। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं नवरात्रि पर आपको क्या नहीं करना है। देखिए, नौ दिनों का व्रत रखें, लेकिन लहसुन प्याज का सेवन ना करें नवरात्रि के इस पावन अवसर पर। निंदा, चुगली, लालच और झूठ से दूर रहें। अगर आप नवरात्रि का व्रत रखे हैं तो इन चीज़ों से आपको दूर रहना है। इसके साथ साथ दाढ़ी, नाखून, बाल नौ दिनों तक ना काटे और कैंची का भी प्रयोग आपको नहीं करना है इन नौ दिनों के व्रत में। इसके साथ साथ नौ दिन का व्रत रखने वालों को काले कपड़े भी नहीं पहनना चाहिए, इन चीज़ों का भी आपको ध्यान रखना है। इसके साथ साथ चमड़े से बनी सारी चीज़ें जैसे बेल्ट, चप्पल, जूते, बैग, इन चीज़ों का भी इस्तेमाल आपको नवरात्रि के व्रत के दौरान नहीं करना चाहिए, अन्यथा आपका पूजा निष्फल हो सकता है। इसके साथ साथ नवरात्रि व्रत के समय दिन में सोने से बचें तथा तंबाकू चबाने और शारीरिक संबंध बनाने से भी व्रत का फल नहीं मिलता है, तो इन चीज़ों का भी ख्याल आपको रखना है। व्रत में नौ दिनों तक खाने में अनाज और नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। साबूदाना, सेंधा नमक, फल, मेवे, मूंगफली का सेवन आप चाहें तो कर सकते हैं। इसके साथ साथ हम आपको बताते हैं कि कलश स्थापना के बाद घर को कभी खाली नहीं छोड़ना चाहिए। अगर आप अपने घर में कलश की स्थापना कर चुके हैं तो कभी भी घर को खाली छोड़ करके आपको नहीं जाना चाहिए। उपवास के दौरान मांस और शराब का सेवन भी नहीं करना चाहिए, अन्यथा आपका पूजा निश्चित रूप से निष्फल हो जाएगा और आपको पूजा का कोई फल नहीं मिलेगा। इसके साथ साथ नौ दिनों तक घर में छौंक या बघार का प्रयोग नहीं करना चाहिए। जिन लोगों ने नौ दिनों का व्रत किया है, ऐसे लोगों को नींबू बिल्कुल नहीं काटना चाहिए इस नवरात्र के दौरान। माँ देवी को तुलसी, दुर्वा, आंवला, तमाल के पुष्प भी ना चढ़ाएं, अन्यथा आपका पूजा निष्फल हो सकता है। अब हम आपको बताते हैं कि नवरात्रि पर आप क्या करें। मैंने आपको बताया कि नवरात्रि पर आपको कौन से काम नहीं करने हैं। अब मैं बताता हूं कि नवरात्रि के दिनों में आपको क्या करना है। सबसे पहली बात, नौ दिन तक तन और मन से उपवास रखें।
लाल फूल, गुड़हल का फूल, लाल वस्त्र और लाल आसन का प्रयोग करें तथा हर दिन माँ का आरती करें। इसके साथ साथ सुबह और शाम माँ के मंदिर में या अपने घर के मंदिर में दीपक प्रज्वलित अवश्य करें। संभव हो तो वहीं बैठकर माँ की पाठ करें, दुर्गा सप्तशती की पाठ कर लें या दुर्गा चालीसा की भी पाठ कर सकते हैं आप। इसके साथ साथ आपको इस नवरात्रि के दौरान अष्टमी या नवमी पर विधि विधान से कंजक पूजन करें और उनसे आशीर्वाद जरूर लें। घर पर आई किसी भी कन्या को खाली हाथ विदा ना करें। इस नवरात्र के दौरान अगर आपके घर में कोई कन्याएं आती हैं तो उन्हें से उन्हें खाली हाथ कभी भी विदा ना करें। अखंड जोत जला सकते हैं तो ये उत्तम है, अन्यथा सुबह शाम जोत अवश्य जलाएं। ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करें, संभव हो तो जमीन पर सोए। नवरात्र के आखिरी दिन नौ कन्याओं का पूजन आपको अवश्य करना है। तो मैंने आपको बताया कि नवरात्रि के इस महासंयोग पर क्या काम आपको करना है, क्या आपको नहीं करना है। अगर आप इन चीज़ों का पालन करते हैं तो निश्चित रूप से नवरात्रि के इस पावन अवसर पर आपको पूजा का पूर्ण फल मिलेगा और आपके मन में जो संकल्प है वो संकल्प अवश्य पूरा होगा। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी पूजा में कोई गलती ना करें और पूजा के जो नियम है उनका पालन भी कर सके। आज के लिए बस इतना ही। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।